हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नई क्लास में। आज की क्लास आपकी इंग्लिश की क्लास है। इंग्लिश की क्लास आपकी जो है LLB और BA LLB, ये क्लास दोनों के लिए आपकी उपयोगी है, क्योंकि इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम आपको केवल और केवल जो है मैक्सिम की चीज़ों को करेंगे। आपके मैक्सिम क्या होती हैं, आपके लीगल जो है शब्द क्या होते हैं, उनके अर्थ क्या होते हैं, उन सारी चीज़ों को हम जो है इस वीडियो में करेंगे। तो आपके लिए क्लास जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है अगर जो आप इसको अच्छे से पढ़ते हो तो, क्योंकि मैक्सिम में आपका जो LLB में भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं और BA LLB में भी आपके काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और BA LLB में जो है आपके तो आते ही हैं, साथ में LLB में। और एक चीज़ LLB में आपके जो है फिलिंग द ब्लैंक सेंटेंस वगैरह भी सब कुछ आता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, केवल आपको हम आज जो है मैक्सिम की बातें करेंगे, विधिक वर्ड आपके जो होते हैं उनके हम यहाँ पे बात करेंगे, बाकी उसके अलावा हम आज कुछ नहीं बात करेंगे, केवल जो है विधिक वर्ड जो हैं उनकी ही यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। उसके अलावा आपसे कुछ यहाँ पे नहीं करना है, केवल विधिक वर्ड से हम क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो पहला हम चलते हैं, क्वेश्चन आपका क्या है, ये आपका 2021 का पेपर था, तो ये पांच क्वेश्चन हम कर चुके थे। छठा क्वेश्चन पे हम जब आते हैं तो हमारा छठा क्वेश्चन क्या है, विधिक भाषा वह भाषा है जिसका उपयोग चिकित्सा व्यवसाय में लगे लोगों के द्वारा किया जाता है। आप जानते हैं कि चिकित्सा में लगे जो व्यक्ति होते हैं उनके द्वारा इनका उपयोग नहीं किया जाता है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ऑटर ड्रॉयल का अर्थ क्या होता है। आपका जो विधिक आपका शब्द आ गया तो इसका अर्थ आपका होता है ऑटर ड्रॉयल, तो इसका मतलब होता है दूसरे, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, दूसरे का अधिकार, ड्रॉयल मीन्स होता है आपका अधिकार, ठीक है, इसका मीन्स होता है अधिकार। सभी रोगों का उपाय क्या कहलाता है, रामबाण कहलाता है, ठीक है, ठीक है। अनकॉप्थ का समानार्थी क्या होता है, इसको क्या पूछा गया, इसको साइनोनियम्स पूछा गया। तो इसका समानार्थी अगर हम जाते हैं तो क्या होता है, इसका समानार्थी आपका हो जाएगा यहाँ पे असभ्य, ठीक है, असभ्य हो जाएगा फिर आपका, या फिर कर्स कर सकते हो। अगला आपका क्वेश्चन है, ये हमको क्वेश्चन नहीं, हम चलते हैं, हाँ ये क्वेश्चन पे, निम्नलिखित में से शब्दों में से रिक्त स्थान की पूर्ति करो, ठीक है। Are word the opposite meaning and are word which the same, मतलब ऐसे कौन से वर्ड होते हैं जिनका अपोजिट होता है या फिर सेम होता है। तो आप लोग जानते हैं एंटोनियम्स क्या होता है, साइनोनियम्स क्या होता है, वहाँ पे फिलिंग द ब्लैंक्स यहाँ पे करना है। तो आप जानते हो एंटोनियम्स जिनका उल्टा होता है, मतलब विलोम होते हैं, साइनोनियम्स आपका पर्यायवाची होते हैं, तो यहाँ पे एंटोनियम्स और साइनोनियम्स हो जाएगा।
ठीक है, स्टोप स्टबर्न का समानार्थी क्या होता है? स्टबर्न का आपका समानार्थी होता है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर जो है जिद्दी या फिर जो है यहाँ पे ऑप्सिनेट इसको कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे समानार्थी पे छोड़ के हाँ कॉनकोजियन को भी कहते हैं। क्या कहते हैं कॉनकोजियन को? जो यहाँ पे साइनोनियम्स पूछा गया, साइनोनियम्स मतलब आपका पर्यायवाची, कॉनकोनियंस को आपको जो है यहाँ पे ऑप्शन आपका जो है करेक्ट हो जाएगा, वो आपका यहाँ पे बी सी भी आपका सही है और बात की जाए तो ए भी ब्रेविटी भी आपका सही है, तो यहाँ पे ऑप्शन आपका डी सही हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे मैक्सिम की बात हम कर लेते हैं पहले, मैक्सिम जो हमारे क्वेश्चन पे आज का टॉपिक है हमारा, उसके हम यहाँ पे बात करते हैं पहले। यहाँ पे आपका समानार्थी विलोम समानार्थी, हाँ यहाँ पे कस्टोडियल लेगिस का क्या अर्थ होता है? इसका आपका जो अर्थ होता है कस्टोडियल लेगिस, ठीक है, लेगिस मीन्स आपका क्या होता है कि जो आपका ऐसा होता है, सिंपल सा चीज़ अगर जो यहाँ पे समझो तो यहाँ पे विधि की अभिरक्षा में, लेगिस मतलब होता है विधि, ठीक है, लेगिस मतलब होता है विधि, ठीक है। कस्टोडियल मतलब क्या होता है, कस्टडी में कहते हैं ना, कस्टडी में लेना, तो उसका होता है अभिरक्षा में, ठीक है, तो विधि की अभिरक्षा में जो है कस्टडी होता है। लीगल मतलब कोर्ट की कस्टडी होता है, पुलिस की कस्टडी होता है, ऐसे लेगिस कस्टडी है, ठीक है, तो इसका विधि की अभिरक्षा में, ठीक है, ये आपका करेक्ट क्वेश्चन हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के श्रवण को अनुसरण, ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन उपयोगी नहीं है, ठीक है। वेल्थी यहाँ पे हम आते हैं साइनोनियम, हाँ, वेलिगेंट का समानार्थी क्या होता है? वेलिगेंट का जो समानार्थी होता है वो हमारा ऑप्शन डी चौकन्ना होता है, वॉचफुल होता है, वेलिगेंट मीन्स वॉचफुल, ठीक है। इप्सी डिक्सित का क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ आपका होता है, ये आपका जो है मैक्सिम से है, तो इसका क्वेश्चन का अर्थ आपका जो है वो आपका मात्र या नंगे दावे से हो जाता है, ठीक है, मर और बेयर असर्शन, ठीक है। एक विधिक रिपोर्ट में निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? तो विधिक रिपोर्ट में किससे बचना चाहिए? तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका मूल्यांकन से बचना चाहिए होता है। विधिक रिपोर्ट में के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक है? तो विधिक रिपोर्ट के लिए आपका कौन सा आवश्यक है? विधिक रिपोर्ट के लिए आपका जो है तार्किक निष्कर्ष आपका आवश्यक होता है। थेजरस शब्द का प्रयोग पीटर मार्क रोजेक्ट ने कब किया था? तो इसका जो यूज हुआ था वो शब्द का जो है अठारह सौ बावन में हुआ था।
अगला आपका क्वेश्चन है, कॉन्सियंस एड आइटम का अर्थ क्या होता है? ठीक है, इसका अर्थ होता है कि एक ही बात पर एन आइटम, एन आइटम जो है, आप इस शब्द को जो है याद कर लो, ये आपको यहाँ पे पूछा पूछा जाएगा। एन आइटम, एन आइटम हमने पहले भी आपको करवाया है। ये आपको क्वेश्चन क्या होता है, इसका मतलब होता है एक ही बात पर, एन आइटम मतलब एक ही बात पर एक ही भाव से मन का मिलन, मतलब किसी दो व्यक्तियों के एक ही भाव से, एक ही भाव से एक ही बात पर मन का मिलन। मतलब अगर जो वो कह रहा है चोरी करना, हाँ तो दोनों का मन है कि चोरी करना, वो अगर जो कुछ कह रहा है तो दोनों का अगर जो एक ही भाव है और एक ही कार्य है तो वहाँ पे उसका ये यूज होता है। लेक्स टेलाइंस क्या दर्शाता है? जगह की विधि, मंच की विधि, अभिलिखित या फिर आपका प्रतिशोध की विधि। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो आपका प्रतिशोध की विधि हो जाएगा। इंटरनेशनल का विलोम क्या होता है? इंटरनेशनल, ठीक है, तो इंटरनेशनल का विलोम आपका जो होता है आकस्मिक होता है, सॉरी इंटेंशनल होता है, इंटेंशनल, ठीक है, इंटरनेशनल इंटेंशनल, ठीक है। कोहेरेंस, कोहेरेंस जो है लागू होती है किसके ऊपर लागू होती है? वाक्य पे, पैराग्राफ पे, या फिर संपूर्ण तर्क में, या फिर किस पे? तो कोहेरेंस जो हमारी जो है पूरी जो है संपूर्ण तर्क में जो है लागी लागू होती है और पैराग्राफ में भी लागू होती है और आपकी उपरोक्त सभी यहाँ पे हो जाएगा। निम्नलिखित में से अनावश्यक शब्दों को हटाकर सभी विकल्प का चयन कीजिए। तो अनावश्यक शब्दों को हटाकर सभी विकल्पों का चयन कीजिए। After that flight he had, यहाँ पे ये आपका छोड़ो क्वेश्चन, मैक्सिमम क्वेश्चन आप देखना है। हाँ, मैटूस म्यूटेडियस का अर्थ होता है, ठीक है, तो यहाँ पे इसका अर्थ की अगर जो हम बात करते हैं तो इसका अर्थ आपका क्या हो जाएगा? इसका सिंपल सा अर्थ आपका होता है आवश्यक परिवर्तन किए जाने के साथ, आवश्यक परिवर्तन किए जाने के साथ। जस्टिस का आपका विलोम क्या होता है, इसको आपको समझना होगा। जस्टिस का विलोम आपका होता है वहाँ पे अन्याय। इन्वेंटर से मेरे का यहाँ पे क्या एक ऐसा व्यक्ति है जो इस उद्देश्य से अस्तित्व में है, तो यहाँ पे गर्भपात की सजा, संपत्ति का अधिग्रहण, साझेदारी का निर्माण, अपकृत्य में मुआवजे का दावा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका जो संपत्ति का अधिग्रहण है उसके लिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
उबेरेमा फाइडेस का अर्थ है, ये शब्द कुछ ऐसे लेटिन शब्द के हैं सारे जिनके जो है काफ़ी अलग अलग अर्थ होते हैं। इनको आप शब्द को थोड़ा ध्यान से समझो, ये इंग्लिश से मिलते जुलते शब्द होते हैं, लेकिन ये आपको जो नाम लेने में या फिर और भी चीज़ों में थोड़ा क्या करते हैं, दिक्कत देते हैं। तो इसका अर्थ होता है इन आ गुड फेथ, कोई किसी किसी गुड फेथ में किया गया काम। अगला आपका क्वेश्चन है सेकुंडस अल्टिम का अर्थ आपका क्या होता है? इसका जो अर्थ होता है वो इच्छा के अनुसार होता है या फिर आपका जो है दूसरा नियम या फिर नियम के अनुसार, तो यहाँ पे नियम के अनुसार होता है। अगला आपका ऑक्सडाई, ऑक्सडाई का आपका क्या मतलब होता है? ऑक्सडाई का मतलब आपका होता है व्यक्ति की आवाज़, राजा की आवाज़, शासक की आवाज़ या फिर भगवान की आवाज़। तो यहाँ पे जो है भगवान की आवाज़ हो जाएगा। ठीक है, अगला आपका क्वेश्चन है एक्वस का अर्थ आपका क्या होता है? यहाँ पे इसका अर्थ आपका जो होता है आसमान, बराबरी, नैतिक या फिर कानूनी। तो यहाँ पे जो आपका बराबरी इसका अर्थ होता है। ठीक है, एक ही समय में एक से अधिक पति रखने की प्रथा क्या कहलाती है भाई? बहुपतित्व कहलाती है। ठीक है, प्रोडिगल का समानार्थी क्या होता है? प्रोडिगल का समानार्थी आपका जो होता है वो आपका उदार होता है। ठीक है, आपका मैक्सिम का क्वेश्चन, एजुर्स डेम जेनेरिक्स का आपका अर्थ होता है एक ही तरह के, उसकी कोई गलती नहीं है जो आज्ञा मानने के लिए बाध्य है या फिर कैसे। तो यहाँ पे जो होता है इसका जेनरिस क्या होता है, मतलब जेनरिस मतलब होता है जनरेशन से, और जनरेशन मतलब एक ही तरह के। रेस इप्सा लोकेटर का अर्थ होता है घटना स्वयं बयान करती है, लेन देन के दौरान किए गए सभी कार्य या फिर एक मामला का पहले से न्यायिक रूप से तय हो जा चुका होना। ठीक है, इन सारी चीज़ों को तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका घटना स्वयं बयान करती है। ठीक है, अगला आपका क्वेश्चन, रेस जेस्टे का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो रेस जेस्टे का शाब्दिक अर्थ जो होता है वो आपका यहाँ पे थिंक, डिन या फिर डन होता है। ठीक है, शरण प्रदान करना वाला स्थान क्या कहलाता है? आश्रय स्थान कहलाता है। ठीक है, आश्रय स्थान नहीं, आश्रय कहलाता है। शरण प्रदान करना यहाँ पे आश्रय फिर आश्रय स्थान, तो यहाँ पे सॉरी आश्रय तो किसी को आप देते हो और वहाँ पे जब बैठते हैं तो आश्रय स्थान हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे अगला आ गए हम क्वेश्चन। हाँ, ओबी जस इबी रेडम, जहाँ अधिकार है वहाँ उपाय है। ठीक है, ओबी मतलब होता है जहाँ, इबी मतलब होता है वहाँ, रेमिडम मतलब होता है उपाय और जस मतलब होता है अधिकार। इन शब्दों को अलग अलग आप याद कर लो तो यहाँ पे थोड़ा इजी हो जाएगा। कर्पस डिलाइट मीन्स आपका क्या होता है, तथ्यों का निकाय जो एक अपराध का गठन करता है, ठीक है। देखो कर्पस में मतलब होता है आपका अपराध, ठीक है, कर्पस में तो में तो होता है आपका अपराध, और अपराध के लिए यहाँ पे हमको शब्द देखना है कि अपराध की चीज़ों में कहाँ कहाँ यूज किया गया है। तो यहाँ पे अपराध नंबर एक पे यूज किया गया और बी में नहीं, सी में नहीं और डी में अपराध, अपराध का यहाँ पर भी नहीं, तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। एक गवर्नमेंट बाय द नोबल्स कहलाती है, कुलीन तंत्र, जनतंत्र, एकतंत्र या फिर नौकरशाही। तो ये आपका जो है बी एल एल बी का जो है एक क्वेश्चन है, तो यहाँ पे कुलीन तंत्र कहलाती है। फिर अगले आते हैं हम क्वेश्चन, हाँ, लोकस स्टैंडी का अर्थ होता है, स्टैंडी मतलब वहाँ पे खड़ा होना, ठीक है, स्टैंडी मतलब आपका खड़ा होना, काहे के लिए, अपने अधिकार के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, राइट टू बी हर्ड, सुनवाई का अधिकार। पिता के मृत्यु के बाद पैदा हुआ बच्चा आपका जो है क्या कहलाएगा, तो इसका जो है मरणोत्तर मरने के बाद। ऑडी अल्टम पर्टम का क्या होता है कि कोई खुद पर आरोप लगाने लगाने के लिए नहीं होता है, कोई खुद पे आरोप नहीं लगा सकता है, या फिर दूसरा पक्ष सुने, तो यहाँ पे दूसरा पक्ष आपका सही है। और एक आपका होता है कि व्यक्ति अपने संबंध में खुद न्याय नहीं दे सकता है, उसको भी आपको समझना है। क्वाइड प्रो क्वा का अर्थ होता है, क्वाइड प्रो क्वा का अर्थ होता है कि जो कुछ के लिए कुछ, या फिर जो कुछ भी मिट्टी के लिए तय है, या फिर जब विधि किसी को कुछ देता है या फिर विधि के विपरीत कुछ भी नहीं होगा। तो यहाँ पे करेक्ट जो हो जाएगा वो आपका कुछ के लिए कुछ, ठीक है। यहाँ पे अब हाँ, टर्मिनस एक्वा का अर्थ होता है प्रारंभिक बिंदु, समझौते की समाप्ति, संविदा का अंत, ठीक है। तो टर्मिनस, टर्मिनस आपको याद होगा कि समझ आ रहा होगा कि जो है टर्मिनस मतलब कुछ टर्म की बात, टर्म किस में आते हैं, या फिर संविदा में आए आएंगे या फिर समझौता में आएंगे। प्रारंभिक बिंदु और इनमें से कोई तो होगा नहीं, इन बी या फिर सी में से कोई एक आएगा। तो बी और सी में से क्या आएगा, तो यहाँ पे टर्मिनस एक्वाई, यहाँ पे आपका प्रारंभिक बिंदु हो जाएगा, सॉरी, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट बिंदु की बात की गई है। साइन प्रोबल, साइन प्रोबल का क्या अर्थ होता है, समस्या के साथ समस्या, मुद्दे के बिना, समस्या के समाधान की आवश्यकता। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका जो हो जाएगा वो आपका समस्या जो है मुद्दे के बिना हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपका देखो दो शब्द दिया गया है, तो दो शब्द में आपके जो है तीन शब्द हो जाएंगे, चार पांच शब्द थोड़ा ना होंगे, तो उसको भी यहाँ पे थोड़ा समझना है। एडलिटम का क्या अर्थ होता है, एडलिटम का होता है एक सूट या फिर एक कार्रवाई, ठीक है, एक सूट या फिर एक कार्रवाई।
अब यहाँ पे हाँ, इनग्रोसिया जुरिस नॉन एग्जीक्यूट, मतलब विधि की अज्ञानता क्षम्य नहीं है। अगर जो आप विधि नहीं जानते हो तो वह आपकी क्षमा योग्य नहीं होती है, विधि की अज्ञानता क्षमा योग्य नहीं है। क्वेसी फेसिट पर एल्टम फेसिट पर से, ठीक है, इसका क्या मतलब होता है कि अपकृत्य के तहत तो दायित्व, इसका क्या मतलब होता है कि अपकृत्य के तहत तो आपके जो दायित्व होते हैं या फिर प्रतिनिधित्व दायित्व, तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू। और अगले क्लास आप जो बताना उसके हम question paper सॉल्व करवा देंगे, ठीक है।